Hello friends, balajicookingfood में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए दो तरीके का मिल्कशेक लेकर आए हैं, mango और वाटरमेलन शेक। दोनों मिल्कशेक बहुत अच्छा लगता है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। गर्मियों में ठंडा ठंडा मिल्कशेक हर किसी को बहुत अच्छा लगता है। गर्मियों में अचानक से अगर गेस्ट आ जाते हैं घर में तो हमें समझ नहीं आता कि हम क्या बना के दें, तो एक बार आप ये मिल्कशेक ज़रूर ट्राई करिए, मेहमान भी खुश होकर जाएंगे घर से। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। पहले हम वाटरमेलन शेक बनाएंगे। तो इसके लिए हमने एक चम्मच सब्जा सीड्स लिया है और इसमें थोड़ा सा हम पानी डाल देंगे और इसे 5 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 5 मिनट के बाद ये सब्जा सीड्स तैयार हो जाएगा फूल के। इसे हम थोड़ा सा मिक्स कर देते हैं। ये सब्जा सीड्स मार्केट में आसानी से मिल जाता है। अब चलिए हम एक मिक्सर जार ले लेंगे, उसमें थोड़ा सा हम वाटरमेलन छोटे टुकड़ों में काट लेंगे और इसमें देखिए हमने बीज को हटा दिया है। आप चाहे तो बीज भी इसके साथ पीस सकते हैं, फिर आपको इसे छन्नी से छानना पड़ेगा। फिर हम इसमें एक गिलास ठंडा दूध डाल देंगे। दूध को मैंने पहले बॉयल कर लिया है, उसके बाद इसे ठंडा कर लिया है। अब इसमें स्वाद अनुसार हम चीनी डालेंगे। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद नहीं है तो आप थोड़ा ही इसमें चीनी डालिएगा। फिर इसमें हम थोड़े से आइस क्यूब डाल देंगे। फिर जार का ढक्कन लगा के हम बंद कर लेंगे और इसे ब्लेंड कर लेंगे। चलिए हमारा वाटरमेलन मिल्कशेक तैयार हो चुका है। अब हम एक गिलास में 2 चम्मच सब्जा सीड्स डाल देंगे। फिर इसमें थोड़े से आइस क्यूब डाल देंगे। फिर इसमें हम जो वाटरमेलन मिल्कशेक बनाया है उसे डाल देंगे। इसमें मैं थोड़ी सी वाटरमेलन चंक्स डाल देती हूँ। लीजिए हमारा ठंडा ठंडा वाटरमेलन मिल्कशेक रेडी हो चुका है। इसे आप ठंडा ठंडा सर्व करिए, सबको बहुत पसंद आएगा। चलिए अब हम mango milkshake बना लेते हैं। इसके लिए मैंने मिक्सर जार ले लिया है। अब इसमें मैं एक पका आम ले लेती हूँ। आम का छिलका निकाल के ऐसे टुकड़ों में काट लें। फिर हम इसमें एक गिलास ठंडा दूध डालेंगे। दूध को ठंडा करने के लिए इसे आप आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिए, क्योंकि mango milkshake ठंडा ठंडा सर्व करने में बहुत टेस्टी लगता है। अब इसमें हम थोड़ी सी इलायची पाउडर डाल देंगे। इससे मिल्कशेक का टेस्ट दुगना बढ़ जाता है। अब इसमें हम थोड़ी सी आइस क्यूब डाल देंगे। फिर जार का ढक्कन लगाकर बंद करके ब्लेंड कर लेंगे। इसे स्मूथ ब्लेंड करें। लीजिए हमारा mango milkshake बनके रेडी हो चुका है। चलिए हम इसे सर्व कर लेते हैं। एक गिलास में थोड़ा सा आम का चंक्स डाल देंगे।
फिर थोड़ी सी आइस क्यूब डाल देंगे। फिर हम इसमें मैंगो शेक डाल देंगे जो हमने ब्लेंड करके रखा है। गर्मी का समय आ रहा है तो ये रेसिपी आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। अब इसमें मैं थोड़ा सा आम के चंक्स डाल दूंगी, ये टोटली ऑप्शनल है। लीजिए, हमारा mango milkshake रेडी हो चुका है। इसे आप ठंडा ठंडा सर्व करिए। आज की आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे मेरे आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके।